Welcome back to LegalTax और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं section 80C में जो जो डिडक्शन होनी है अभी, क्योंकि मार्च स्टार्ट हो चुका है और आपके पास कुछ ही टाइम बचा हुआ है। जो आपको अगर इन्वेस्टमेंट करना है, जो भी करना है, अभी आप 31 मार्च से पहले पहले कर सकते हैं, क्योंकि 31 मार्च के बाद जो भी आप अगर कोई भी चीज़ में आपको क्लेम करते हैं तो वो आपको बेनिफिट नहीं होगा। तो लास्ट के कुछ टाइम बचा हुआ है, तो इसीलिए आपको जो मैं 80C के ऊपर प्रॉपर वीडियो लेके आऊँ और डेली हम एक सेक्शन के ऊपर लेके आएंगे, जिससे आपको पता चलता रहेगा कि क्या क्या डिडक्शन आपको इसमें मिल रहा है और नहीं मिल रहा है। तो आज का टॉपिक है मेनली 80C, 80CCC, 80CCD और 80D finance year 2023-24। Suppose जैसे आपको ऑलरेडी हमने एक पहले इस वीडियो बनाया हुआ है जो 80C और 80D पे है। आज हम 80C के ऊपर प्रॉपर एक्सप्लेन में बताएंगे कि 80C में क्या-क्या चीज़ आप कितने क्लेम कर सकते हैं। नॉर्मली जो 80C होता है, अब आपको सारी चीज़ें बताएंगे, ये डिडक्शन के बारे में, जैसे पीपीएफ क्या होता है, सुरक्षा, ये भी चीज़ें हम बताएंगे, ठीक है। तो नॉर्मली हम स्टार्ट करते हैं। तो 80C की बात करें तो इसमें इन्वेस्टमेंट इनटू वेरी कॉमन और popular investment option like LIC, PPF, Sukanya Samriddhi account, mutual fund, FD, child tuition fees, ULIP extra. इसमें आप इंडिविजुअल और एचयूएफ दोनों के बेस पे आप कर सकते हैं। जो इसमें मैक्सिमम लिमिट होती है वो होती है वन पॉइंट फाइव फिफ्टी लैक्स का, मीन्स एक लाख पचास हज़ार रुपये का टोटल होता है। इसमें आप इन्वेस्टमेंट ऑन पेंशन फंड भी इंक्लूड होता है ऑलरेडी, अटल पेंशन योजना और पेन, नेशनल पेंशन स्कीम कॉन्ट्रीब्यूशन, ये सारी चीज़ें होती है, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट आता है वो eighty section 80CCD one B. इसमें आपका नॉर्मली अटल पेंशन योजना और नेशनल पेंशन योजना एडिशनल डिडक्शन होता है जो इंडिविजुअल के लिए होता है, और इसमें जो मैक्सिमम डिडक्शन है वो 50 लैक्स का है। इसके बाद हम आ जाते हैं section 80CCD पे, जो national pension scheme contribution by employer. इसमें आपका जो इंडिविजुअल होता है उसमें कंडीशन होते हैं 14% of basic salary, dearness allowance in case of employer is government, और 10% ऑफ बेसिक सैलरी और dearness allowance in case of other employ जो प्राइवेट और ये हो जाते हैं। नेक्स्ट आ जाता है section 80D, जिसमें आपको ऑलरेडी हम एक वीडियो बना चुके हैं और मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। उसके बारे में अगर आपको प्रॉपर चाहिए तो आप वहाँ पे देख सकते हैं, जिसमें मेन आपका आ जाता है medical insurance premium, preventive health checkup और मेडिकल एक्सपेंडिचर। इसमें इंडिविजुअल और एचयूएफ, इसमें जो टोटल होता है टैक्स बेनिफिट वो 1 लाख तक का होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट आ जाता है section 80DD, इसमें आपका मेडिकल ट्रीटमेंट और ऑफ द डिपेंडेंट और डिसेबिलिटी, इसमें आपका आ जाता है टोटल मैक्सिमम 75 का और वन लाख से ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का, ठीक है। इसके बाद आ जाता है आपका 80DDB, इसमें medical expenditure for treatment of specific disease, इसमें आपका इंडिविजुअल का जाता है और सीनियर सिटीजन है तो एक लाख तक का और अदर है तो आपको फोर्टी लाख तक का, ठीक है। इसके बाद आ जाता है आपका Section 80E, इसमें interest paid on loan taken for higher education, अगर आपका कोई इंटरेस्ट पेड आप कर रहे हैं, अगर कोई आपने लोन लिया हुआ है तो, ठीक है। इसमें नो लिमिट होती है असेसमेंट ईयर तक का। Section 80E interest paid on house loan फिर up to fifty thousand up to the same condition, ठीक है। नेक्स्ट आपका 80E आता है interest paid on house loan. Next है आपका 80E B interest paid on electric vehicle, ये अभी लेटेस्ट आया है। जैसे आप अगर कोई इलेक्ट्रिक व्हीकल परचेस कर रहे हैं तो उसमें one lakh fifty five thousand तक का होता है टोटल क्लेम, बट इसमें कुछ कंडीशन है वो हम नेक्स्ट वीडियो में इस पर हम डिस्कस करेंगे कि क्या क्या कंडीशन है उसके बारे में। तो इसलिए ये गवर्नमेंट की तरफ से है कि आप इलेक्ट्रिक व्हीकल के ऊपर ज़्यादा फोकस करें। नेक्स्ट आ जाता है eighty G deduction on specific fund institution institutes all S S C individual hundred percent और, और fifty percent on donation amount of qualified limit allowed donation cash up to two thousand, ठीक है। अगर आप कोई डोनेशन करते हैं तो उसके रिगार्डिंग आपका ये Section 80G में चला जाएगा, बट अगर आप कोई डोनेशन करते हैं तो उसका आपको रिसिप्ट लेना जरूरी है कि आप क्लेम करें तो कल कुछ भी दिक्कत हो तो उसमें आपको आप शो कर सकते हैं डिपार्टमेंट को। नेक्स्ट आ जाता है eighty G G income tax deduction for house rent paid, ठीक है। Individual up to five thousand per month, twenty five of adjust adjust total income और rent paid ten percent of adjust total income which is lower. Section G G A इसमें आपका आ जाता है donation to scientific research R D R and D के रिगार्डिंग होता है इसमें, ठीक है। Hundred percent of total donation donation cash up to ten thousand. Next आ जाता है eighty G G B contribution to political parties companies hundred percent deduction. इसके बाद अब हम मेन जो हमारे को करना है ये तो आपको पता ही है, इसमें नॉर्मली जो ये सेविंग पर्सन के लिए कम यूज़ होते हैं, ठीक है। जैसे ये आपका ये तो एक एटी टी टी डी है, ये आपका हो गया interest on saving account up to ten thousand. उसके बाद आज आपका आ जाता है eighty T T B interest है इनकम ऑन ऑन डिपॉजिट, अगर आप कोई डिपॉजिट करते हैं इसके ऊपर भी अपने प्रॉपर एक वीडियो बनाया हुआ है, इसके रिगार्डिंग भी आप जाके हमारे Income Tax के प्लेलिस्ट में आप चेक कर सकते हैं कि इसके क्या क्या बेनिफिट होता है और क्या क्या नहीं होते, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है, अब आते हैं अब 80C में किस किस चीज़ को काउंट किया गया है। जब आपको investment that qualify for deduction under section 80C, tax saving option under section 80C में there are several option you can choose from tax equity link saving scheme E L S S बोलते हैं इसको, national pension scheme N P S, unit linked insurance plan ULIP बोलते हैं उसको, पब्लिक प्रोविडेंट फंड पीपीएफ, सुरक्षा समृद्धि योजना SSY, national saving certificate, fixed deposit और employ provident fund EPF. Note that the benefit are not available if you take choose old tax में, अगर आप ओल्ड टैक्स में करते हैं तो नहीं।
ठीक है, मेनली आपको ध्यान रखना ही है कि आप ये ओल्ड टैक्स रेजिमा में ही आपको इसको कैलकुलेट कर सकते हैं, न्यू टैक्स रेजिमा में ये सारे चीज़ बेनिफिट नहीं है। Expenses on qualified deduction under से लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम, EPF, आपका उसका पीपीएफ हो गया, नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट हो गया, इन्वेस्टमेंट, इक्विटी लिंक है, सेविंग स्कीम हो गया, सुरक्षा समृद्धि इन्वेस्टमेंट हो गया, five year fixed deposit with bank, senior citizen saving scheme आपका हो गया, tuition fees up to two child, home loan principal repayment, stamp duty और रजिस्ट्रेशन चार्ज फॉर होम, ये सारी चीज़ें आपका 80C में आ जाता है। अगर आपको वीडियो, आप नेक्स्ट वीडियो पे हम बात करेंगे 80D कि आपको 80DD में क्या क्या चीज़ें, आपको ये चीज़ें हमने बता दिया था कि इसमें डेढ़ लाख का होता है, बट इसमें आपको मेन नहीं पता था कि किस किस चीज़ में आपका बेनिफिट हो सकता है। तो ये हमारा आज का टॉपिक था जो हमने 80CC पे आपको एक्सप्लेन किया। नेक्स्ट वीडियो हमारा जो आएगा वो 80DD पे रहेगा। तो प्लीज़ वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। और अगर आपको कुछ क्वेरी है तो आप कमेंट करके उससे हमसे पूछ सकते हैं। थैंक यू एंड धन्यवाद।